बिहार सरकार द्वारा जो graduation pass करने पर mukhyamantri kanya utthan yojana के तहत जो 50,000 स्कॉलरशिप दिया जाता है, उन सभी स्टूडेंटों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ वोकेशनल तथा फाइनेंस कोर्स जो भी स्टूडेंट graduation फाइनल किए थे सभी को जो आप लोगों को बता दूँ, जो भी स्टूडेंट 2018 से लेकर 2022 तक graduation फाइनल किए सभी के अकाउंट में पचास पचास हज़ार स्कॉलरशिप दिया जाएगा। साथ में आप लोगों को बता दूँ कि जो भी स्टूडेंट 1 अप्रैल 2021 से पहले graduation फाइनल किए उसको 25,000 रुपया दिया जाएगा। जो भी स्टूडेंट 1 अप्रैल 2021 के बाद फाइनल किया उस 50,000 रुपया दिया जाएगा वोकेशनल कोर्स एवं फाइनेंस कोर्स के लिए। तो आगे इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को फुल डिटेल के साथ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी दिया गया है जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है। यहाँ पे देख लीजिए खबर जो आप लोगों को बता दूं कि दैनिक जागरण और हिंदुस्तान खबर दोनों, दोनों न्यूज़ पेपर के माध्यम से आप लोगों को बताया गया है। साथ में आप लोगों को सबसे पहले मैं दैनिक जागरण के बारे में बताने वाला हूँ, उसके बाद आप लोगों को हिंदुस्तान खबर में जो छपा है वो भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिए क्या है जानकारी। यहाँ पर देख लीजिए mukhyamantri kanya utthan yojana की राशि से वंचित हो रही यूनिवर्सिटी के 25,000 से अधिक छात्राओं को बड़ा लाभ मिलेगा। यहाँ पर देख लीजिए साफ साफ बता दिया गया है। kanya utthan yojana का लाभ जो है वर्ष 2015 से शुरू हुआ है। 2015 से 18 सत्र में यहाँ पर देख लीजिए वोकेशनल एवं सेल्फ फाइनेंस के लिए तहत जो चल रहे थे कोर्स नामांकन लेकर जो छात्र उत्तीर्ण हुई थी, उसके बाद देख लीजिए उन्हें 25,000 रुपया बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे। वर्ष 2018 से 21 सत्र व इसके बाद उत्तीर्ण छात्राओं को 50,000 रुपया मिलेगी। सामान्य विषयों से स्नातक करने वाली छात्राओं को kanya utthan yojana की राशि सरकार द्वारा दी जा रही है, लेकिन वोकेशनल एवं फाइनेंस से स्नातक पास करने वाले छात्राओं को आवेदन को पेंडिंग कर दिया गया था। आप लोगों को बता दूं कि जो भी स्टूडेंट वोकेशनल और फाइनेंस सेल्फ फाइनेंस के स्टूडेंट जो ऑनलाइन आवेदन किए थे उसको पिछली बार भी स्कॉलरशिप नहीं दिया गया था और सभी स्टूडेंट को जो है पेंडिंग कर दिया गया था, उसे इस बार सभी को स्कॉलरशिप दिया जाएगा एक से एक परसेंट। जी इसकी संख्या करीब 30,000 है। ऐसी सभी छात्राओं को लाभ मिलने का रास्ता साफ हो गया है। आप लोगों को बता दूं कि एक यूनिवर्सिटी में लगभग 30,000 स्टूडेंट है। इसी पर जितना भी यूनिवर्सिटी में वोकेशनल एवं सेल्फ फाइनेंस का कोर्स होता है सभी स्टूडेंट को स्कॉलरशिप दिया जाएगा। साथ में आगे आप लोगों को ये भी बताने वाला हूँ कि इसका ऑनलाइन आवेदन डेट कब से जारी किया जाएगा। उसके बाद देख लीजिए मैं आप लोगों को ये हिंदुस्तान खबर की ओर से जो न्यूज आया है उसके बारे में यहाँ पर बताने वाला हूँ। वोकेशनल की छात्राओं को मिलेगी kanya utthan yojana की राशि। यहाँ पर देख लीजिए बीआरबीयू में वोकेशनल कोर्स की छात्राओं को भी kanya utthan yojana की राशि दी जाएगी। इसकी जानकारी बीआरबीयू के डीएसडब्ल्यू प्रोफेसर अभय कुमार सिंह ने दी है। उन्होंने बताया कि शिक्षा मंत्री के साथ हुई बैठक में इसकी सहमति मिल गई है। आप लोगों को बता दूं कि शिक्षा मंत्री की ओर से रास्ता साफ कर दिया गया कि सभी स्कॉलरशिप सभी स्टूडेंट को दिया जाएगा। साथ में इसकी ऑनलाइन आवेदन डेट की बात करें तो आप लोगों को बता दूं कि जनवरी के लास्ट वीक और फरवरी के फर्स्ट वीक में आवेदन शुरू होने की संभावना है। साथ में आप लोगों को बता दूं अगर आप लोगों को कोई डाउट है, प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। साथ में पहली बार चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि bihar graduation scholarship के रिगार्डिंग कोई भी छोटी बड़ी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक पहुंचा दिया जाता है। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।